नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बाढ़ पूर्वानुमान के लिए एक अस्थायी प्रणाली को लेकर केंद्रीय एवं राज्य एजेंसियों के बीच बेहतर समन्वय की जरूरत पर जोर दिया है। उन्होंने बाढ़ पूर्वानुमान एवं चेतावनी प्रणाली को लेकर बेहतर करने के लिए नवोन्मेषी प्रौद्योगिकी का व्यापक करने पर भी बल दिया। बता दें कि पीएम ने छह राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ डिजिटल बैठक की, जिसमें असम, बिहार, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक और केरल राज्य सम्मिलित हुए। जामताड़ा जिला में समय से पहले बावन हजार हेक्टेयर में हुई धान रोपनी। अगस्त माह का महीना जामताड़ा जिला के किसानों के लिए काफ़ी फायदेमंद रहा। विभाग की ओर से 15 अगस्त तक बावन हजार हेक्टेयर में धान की रोपनी करनी थी, लेकिन यह समय बीतने से पहले ही विभाग ने उपलब्धि हासिल कर ली है। बता दें कि सोमवार तक शत प्रतिशत लक्ष्य को प्राप्त कर कृषि विभाग आगे बढ़ गया है। दसवीं बारहवीं कंपार्टमेंट परीक्षा के लिए रजिस्ट्रेशन शुरू। झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक ने कक्षा दसवीं और बारहवीं की कंपार्टमेंट परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू कर दिया है। जो छात्र एक या एक से अधिक विषयों में असफल हुए हैं, वे JAC dot Jharkhand dot G O V dot in पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि कक्षा दस के लिए आवेदन की अंतिम तिथि 25 अगस्त, जबकि बारहवीं की परीक्षा के समय सीमा 26 अगस्त तक है। झारखंड में आज पाँच सौ इकतीस नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो पूर्वी सिंहभूम सड़सठ, रांची बासठ, पलामू साठ, गढ़वा उनचालीस, रामगढ़ तैंतीस, देवघर उनतीस, बोकारो उनतीस, सिमडेगा उनतीस, लातेहार सत्ताईस, कोडरमा पच्चीस, गुमला अठारह, सरायकेला सत्रह, साहिबगंज पंद्रह, हजारीबाग चौदह, धनबाद चौदह, पश्चिमी सिंहभूम बारह, गिरिडीह दस, दुमका आठ, खूंटी सात, लोहरदगा छः, चतरा चार, गोड्डा तीन, जामताड़ा दो, पाकुड़ से एक हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या अठारह हज़ार सात सौ छियासी है, जबकि नौ हज़ार सात सौ अड़तालीस लोग स्वस्थ हुए और एक सौ नवासी की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या बाईस लाख सड़सठ हज़ार एक सौ तिरपन है, जबकि पंद्रह लाख इक्यासी हज़ार छः सौ चालीस लोग स्वस्थ हुए और पैंतालीस हज़ार तीन सौ तिरपन की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस तिरपन हज़ार सोलह मिले हैं, जबकि सोमवार को झारखंड में ग्यारह की मौत हुई है, जो पूर्वी सिंहभूम से पाँच, पश्चिमी सिंहभूम से दो, साहिबगंज से दो और देवघर से एक हैं। सोमवार को छः सौ निन्यानवे संक्रमित स्वस्थ भी हुए हैं। एक्टिव केस पूर्वी सिंहभूम उन्नीस सौ अट्ठाईस, रांची अठारह सौ नवासी, धनबाद चार सौ चौवालीस, गोड्डा तीन सौ उनहत्तर, हजारीबाग तीन सौ तैंतालीस, पलामू तीन सौ बीस, कोडरमा तीन सौ दो, गुमला दो सौ निन्यानवे, खूंटी दो सौ नवासी, सरायकेला दो सौ सड़सठ, पश्चिमी सिंहभूम दो सौ तिरपन, देवघर दो सौ इकतालीस, जामताड़ा छप्पन, लोहरदगा पचासी, दुमका संतानवे, पाकुड़ एक सौ बत्तीस, सिमडेगा एक सौ इकसठ, रामगढ़ एक सौ अठासी, लातेहार एक सौ छियानवे, चतरा दो सौ चार, गढ़वा दो सौ सात, साहिबगंज दो सौ पंद्रह, गिरिडीह दो सौ तीस, बोकारो से दो सौ चौंतीस। झारखंड के पैंसठ हजार पारा शिक्षक पाँच सितंबर से आंदोलन करेंगे।
झारखंड के पैंसठ हजार पारा शिक्षक के अस्थायीकरण और वेतनमान की नियमावली चार सितंबर तक कैबिनेट में पारित नहीं हुई तो पाँच सितंबर से पारा शिक्षक आंदोलन करेंगे। इसका ऐलान एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा ने सोमवार को किया है। मोर्चा ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो से अपील की है कि पारा शिक्षकों के अस्थायीकरण और वेतनमान का वादा अविलंब पूरा करे, नहीं तो बाध्य होकर आंदोलन की शुरुआत करनी पड़ेगी। झारखंड के उन्नीस लाख किसानों को बैंक देगा कर्ज। झारखंड के बैंकों ने कोरोना काल में भी लोगों पर भरोसा जताया है। इस साल पिछले साल की तुलना में पाँच लाख से ज़्यादा लोगों को कर्ज देने की तैयारी है। बता दें कि 2020-21 में उन्नीस लाख तेईस हज़ार किसानों को कर्ज देने का लक्ष्य है। आपको बता दें कि पिछली वर्ष उन्नीस बीस में यह लक्ष्य चौदह लाख किसानों का था। बैंकों ने वार्षिक ऋण योजना को अंतिम रूप से देकर राज्य स्तरीय बैंकर्स समिति के माध्यम से झारखंड सरकार को भेजा है। झारखंड का दूसरा प्लाज्मा बैंक धनबाद में खुलेगा। झारखंड का दूसरा प्लाज्मा थेरेपी केंद्र धनबाद में राज्य सरकार द्वारा संचालित पाटलिपुत्र मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल में बनाया जाएगा। एक अधिकारी ने यह जानकारी दी है। मालूम हो कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने 28 जुलाई को राज्य के Rajendra institute of medical science में राज्य की पहली प्लाज्मा थेरेपी सुविधा का उद्घाटन किया था। 25 साल बाद शिक्षा मंत्री ने ग्यारहवीं में लिया दाखिला। झारखंड के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो राज्य की शिक्षा व्यवस्था दुरुस्त करने के साथ साथ अब पढ़ाई भी करेंगे। उन्होंने ग्यारहवीं क्लास में दाखिला ले लिया है। बोकारो जिला के बेरमो प्रखंड अंतर्गत नावाडीह स्थित अपने ही देवी महतो महाविद्यालय में उन्होंने सोमवार को एडमिशन करवाया। एडमिशन करवाने के बाद श्री महतो ने कहा कि अब वह उच्च शिक्षा हासिल करेंगे। 45 बरस के हुए झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन 45 साल के हो गए हैं। उनके जन्मदिन पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत कई नेताओं ने बधाई व शुभकामनाएँ दी। कांग्रेस राजद के साथ झारखंड में महागठबंधन की सरकार चला रहे हेमंत सोरेन झारखंड मुक्ति मोर्चा पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष भी हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट पर लिखा है कि झारखंड के मुख्यमंत्री को जन्मदिन की शुभकामनाएँ। पंचायत सचिव मेधा सूची जारी हो, बाबूलाल मरांडी। झारखंड में भारतीय जनता पार्टी विधायक दल के नेता और राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने पंचायत सचिव परीक्षा की अंतिम मेधा सूची को अकारण लटकाए जाने की ओर मुख्यमंत्री का ध्यान आकृष्ट कराते हुए युवाओं के भविष्य को बर्बाद होने से बचाने की अपील की है। मरांडी ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को लिखे पत्र में कहा है कि झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा प्रकाशित के तहत परीक्षा ली गई, लेकिन पंचायत सचिव परीक्षा का अंतिम मेधा सूची को राज्य सरकार द्वारा अकारण लटकाए जाने के कारण तीन हज़ार अठासी अभ्यर्थी का भविष्य बर्बाद हो रहा है।
मांगे पूरी होने तक हड़ताल जारी, मनरेगा कर्मी। जामताड़ा जिला मनरेगा कर्मी संघ ने जिला स्तरीय बैठक मेना मैदान में कर हड़ताल पर डटे रहने का निर्णय लिया है। बीपीओ प्रदीप टोपो ने सरकार से मिली कार्रवाई के अल्टीमेटम को सिरे से खारिज करते हुए अपनी मांग पूरी होने तक संगठन के साथ हड़ताल में बने रहने का निर्णय लिया है। गलत कार्यों में लिप्त पुलिसकर्मियों पर कार्रवाई, डीजीपी। झारखंड के डीजीपी एमवी राव ने गलत कार्यों में लिप्त पुलिसकर्मियों पर सख्त कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। इस संबंध में सभी एसपी को आदेश दिया गया है। डीजीपी के आदेश के बाद काम में लापरवाही बरतने के मामले में कई थाना प्रभारी पर इन दिनों कार्यवाही भी हो रही है, जबकि लापरवाही बरतने वाले कई थाने पर वरीय पुलिस अधिकारी ने कार्रवाई भी की है। प्रवासी को रोजगार देने में विफल झारखंड सरकार, बीजेपी। भाजपा के झारखंड प्रदेश प्रवक्ता प्रतुल शाहदेव ने कहा कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने घोषणा की थी कि वापस लौटे 100 प्रतिशत प्रवासी मजदूरों को राज्य में ही रोजगार मिलेगा और उन्हें वापस जाने की जरूरत नहीं होगी। प्रतुल ने सोमवार को कहा कि मुख्यमंत्री की घोषणा हवा हवाई साबित हुई है और हर रोज प्रवासी मजदूर ने अपने कार्यस्थल में लौटने की खबर आ रही है। चिकित्सकों, स्वास्थ्यकर्मियों को संक्रमण से बचाने को अस्पतालों में नियुक्त होंगे नोडल पदाधिकारी। अस्पतालों में चिकित्सकों, पैरामेडिकल कर्मियों एवं अन्य कर्मचारियों को कोरोना वायरस संक्रमण से बचाने के लिए एक एक नोडल पदाधिकारी अनिवार्य रूप से नियुक्त किए जाएंगे। गढ़वा में साढ़े तेरह लाख लोगों को खिलाई जाएगी फाइलेरिया की दवा। गढ़वा जिला में 20 अगस्त तक चलने वाले मास ड्रग कार्यक्रम सोमवार से शुरू किया गया है। सदर अस्पताल में इस कार्यक्रम की औपचारिक शुरुआत की गई। मौके पर उपस्थित एसीएमओ डॉक्टर जेपी सिंह ने फाइलेरिया रोधी दवा खाकर कार्यक्रम का शुभारंभ किया। जिला में तेरह लाख उनचास हजार दो सौ पाँच लोगों को दवा खिलाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। नक्सलियों और फरार अपराधियों के खिलाफ सघन अभियान का निर्देश डीजीपी। झारखंड के डीजीपी एमवी राव ने सोमवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए राज्य के सभी डीआईजी, एसएसपी और एसपी के साथ बैठक की। डीजीपी ने वर्तमान में राज्य के विभिन्न जिलों में संक्रमित पुलिसकर्मियों की वर्तमान स्थिति सहित उन्हें अपेक्षित सुविधा एवं सहायता प्रदान करने के संबंध में पूर्व से निर्गत दिशा निर्देशों की जिलावार समीक्षा की। रेलवे में ग्रुप सी एवं डी के बावन सौ पचासी पदों पर फर्जी भर्ती। रेलवे में ग्रुप सी और डी के बावन सौ पचासी पदों पर एक एजेंसी द्वारा फर्जी भर्ती निकालने वाले मामले को गंभीरता से लेते हुए रेल मंत्रालय ने बयान जारी किया है। रेलवे ने कहा है कि एक निजी एजेंसी द्वारा रेलवे की आठ कैटेगरी में उक्त पदों पर भर्ती का विज्ञापन एक बड़े राष्ट्रीय अखबार में प्रकाशित किया था। रेलवे ने साफ किया कि रेलवे भर्ती का कोई भी विज्ञापन केवल रेलवे द्वारा ही जारी किया जाता है।
एडमिशन के नाम पर शारीरिक दूरी का पालन नहीं। संक्रमण को देखते हुए सरकार और जिला प्रशासन की तरफ से लगातार सख्त आदेश दिए जा रहे हैं, लेकिन सोमवार को रांची वीमेंस कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए आई छात्राओं के बीच शारीरिक दूरी और संक्रमण के बचाव के इंतजाम का सरेआम उल्लंघन किया गया। बता दें कि एडमिशन के लिए लाइन में खड़ी छात्राओं के बीच शारीरिक दूरी का तनिक भी ध्यान नहीं रखा गया। स्वस्थ हुए मरीज दान करें अपना प्लाज्मा। रांची में डोनर नहीं मिलने के कारण जरूरतमंदों को प्लाज्मा नहीं मिल पा रहा है। लोग खुद आगे आकर प्लाज्मा दान करने में दिलचस्पी नहीं दिखा रहे। इसे देखते हुए अब रिम्स प्रबंधक ने गंभीर व सामान्य लक्षण से स्वस्थ हुए संक्रमितों की काउंसलिंग शुरू कर दी है। रिम्स प्रबंधक ने जिले व दूसरे जिले के भी 422 लोगों की सूची तैयार की है। इसमें से 100 से अधिक ऐसे हैं जो डोनेशन की प्रारंभिक मापदंड को पूरा करते हैं। झारखंड बीज के बगीचे से आत्मनिर्भर बनेगा। अब उन्नत बीज के मामले में झारखंड आत्मनिर्भर होगा। इसके लिए सरकार ने जमशेदपुर समेत तीन शहरों के चार स्थानों पर बीज के बगीचे तैयार करवा रही है। वन विभाग के मुताबिक प्रत्येक वर्ष झारखंड में दो करोड़ रुपए के बीज व पौधे मंगाए जाते हैं। सीड अकादमिक प्रोजेक्ट कार्यक्रम दस वर्ष का है। तैयार होने के बाद सरकार को प्रत्येक वर्ष बाहर से बीज मंगवाने पर होने वाले करोड़ों रुपए की बचत होगी। धन्यवाद।